एक सवाल है गौरब सिंग का रेनु का शुगर के बारे में जानना चाहते हैं छोटे अबदी के लिए इस पर क्या रहे रहेगी श्री रेनु का शुगर को देखिए भी बहुत कुछली पॉइस है कि आज का लो मेरे घ्राप से इंपॉर्टेंट हो गया तो कि आज का लो के नीचे अगर क्लोज मिलता है श्री रेनु का शुगर को जो यह टॉप है 56.5 का वो टॉप सैक्रोसान पॉप को जाए उसके पहले अज का लो जब तब फोल्ड करता है इसके होप बढ़े रहेंगे एट लिस्ट कंसॉलिडेट करने के अपसाइड आने के लिए तो इसको 56-57 के ओपर ख्लोज लेना ही पड़ेगा उसके पहले इसमें अपसाइड नहीं आएगा इस चीज का खास्त थान रखिएगा स्ट्रक्चर उतना ज़्यादा खराब नहीं हुआ है बिकाज हो भी सकता है कि सेकेंड टाइंड टेस्ट होता है तो यह होके रह भी जाए लेकिन आज के लो के नीचे का फ्लोज होना बहुत अच्छा इंडिकेशन नहीं होगा इस चीज का ध्यान रहें तो कॉंटूर जब तक 56 57 नहीं निकल जाता है सेल और इस चीज का ध्यान बहें और आज के लो के नीचे तो रिस्क बढ़ता जाएगा तो स्ट्री रिणका के बारे में बहुत क्लियर लेवल्स आपके सामने स्टॉपलोस भी हैं मतलब कॉन सास्तर टूटने पर खत्रा बढ़ जाएगा व दो सो दिनों का मुविंग अवरेज अभी छूता हुआ देख रहा है उसके नीचे फिसलने पर और आज के निचले स्टर यानि बावन चालिस के नीचे जाने पर समस्या इसमें और बढ़ सकती है जबकि अगर 56 स्टावन के ऊपर निकलेगा तो फिर देहतर सगारात्म कुम बननी शुरू होंगी उससे इन दोनों सतरों के बीच में ये एक तरह से कंसोलिडेट करता हुआ ही नजर आएगा